नमस्कार, जय हिंद साथियों। 2 साल से सेना रैली भर्ती परीक्षा, सेना रैली भर्ती का इंतजार कर रहे युवा इस साल भी मार्च महीने के ऊपर बेहद आस लगाए बैठे थे। देश में सेना रैली भर्ती परीक्षा को लेके, सेना रैली भर्ती के टेंटेटिव शेड्यूल को लेके देश के पूरे युवाओं को इस मार्च महीने का बेसब्री से इंतजार था। लेकिन मार्च महीना बीत जाने के बाद भी अब भी देश के युवाओं को कहीं ना कहीं सेना मुख्यालय, रक्षा मंत्रालय और रक्षा मंत्री के ऊपर लगातार नजरें बनी हुई है। senabharti की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर उनकी नजरें टिकी हुई है कि आने वाले इन दिनों में भी क्या पता कोई ताज़ा अपडेट का सामना उनको हो जाए। लेकिन अभी तक देश की संसद के माध्यम से कई सारे सांसदों ने सेना रैली भर्ती का मुद्दा सरकार के सामने रखा, लेकिन अभी तक इसके ऊपर किसी भी प्रकार की संज्ञान की जो बात है वो सामने नहीं आई है और इसी से लेके युवा निराश बेहद हैं और इसी को लेके कई युवा देश की राजधानी दिल्ली की ओर पलायन कर रहे हैं। लेकिन साथ साथ सोशल मीडिया पे एक खबर वायरल हो रही है। खबर में कहा जा रहा है कि देश के सेना मुख्यालय ने अब संज्ञान लिया है और वो देश के सभी ARO से इसके बारे में, आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस से इसके बारे में एग्जाम को लेके रिपोर्ट मांगी गई है। इस खबर का क्या है सही विश्लेषण इस वीडियो के माध्यम से मैं साझा करूंगा। लेकिन सबसे पहले आपके जो कॉमन क्वेश्चंस है एक दो जो बेहद जरूरी है आपके लिए जानना, उनके ऊपर चर्चा करते हैं। सेना मुख्यालय के द्वारा ARO से armyexam को लेकर मांगी गई अपडेट के ऊपर चर्चा करने से पहले आपको बता दें कि देश में अब इस तरीके की एक नई बेस छिड़ी है कि अगर मार्च महीने में आपका टेंटेटिव शेड्यूल नहीं आता है मार्च महीने में, तो मार्च 2022 के बाद फिर मार्च 2023 में ही टेंटेटिव शेड्यूल आएगा और इसके बीच कोई भर्ती नहीं होगी। इस तरीके की बहसबाजी जो हुई है, तो साथ ही मैं आपको बता दूं ऐसा कहीं नहीं है, पिछले 2 साल में ऐसा ऑलरेडी हो चुका है, बिना टेंटेटिव शेड्यूल के भी देश में रैली भर्तियां कंडक्ट की जा चुकी है। लेकिन अब आसार इसलिए ज़्यादा तेज है क्योंकि देश के रक्षा मंत्री जी ने संसद में इसके ऊपर जवाब देते हुए कहा है कई सांसदों के क्वेश्चंस के ऊपर कि हम इसके ऊपर विचार कर रहे हैं। टेंटेटिव शेड्यूल इस बार इसलिए ज़्यादा आएगा क्योंकि पिछले 2 साल से देश में डीएम एक्ट आया था। मैंने कई वीडियो में आपके साथ डीएम एक्ट की बात साझा की है। आप डीएम एक्ट को समझने की कोशिश कीजिए क्योंकि उसके चलते किसी भी प्रकार के प्रोग्रामिनेशन को फाइनल मुहर नहीं दी जा सकती और उसके चलते टेंटेटिव शेड्यूल नहीं आया था। लेकिन अब इस बार 31 मार्च के बाद टेंटेटिव शेड्यूल जारी हो सकता है। इसका मतलब अप्रैल महीने में भी टेंटेटिव शेड्यूल प्रोग्राम आ सकता है। जरूरी नहीं है कि आपको 31 मार्च से पहले कोई अपडेट मिले या उस दिन कोई मिले, मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती है। इसके साथ साथ कई सारे साथी ये बोलते हैं कि सर देश में 60 सांसदों ने इस मुद्दे को उठाया है, अभी तक सरकार क्या कर रही है, हमारे इसी मुद्दे के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई सरकार स्पष्टीकरण नहीं दे रही है, बोले तो ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दे रही है। देखिए साथियों, लोकसभा में अक्सर होता क्या है, आपका कोई भी मुद्दा होगा उसको कोई भी अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उठाता है, चाहे एक उठाए, चाहे 60 उठाए, चाहे 100 उठाए, इससे क्या है कि उसको बल मिलता है। एक मुद्दा उठाएगा तो भी उसको संबंधित विभाग को जवाब देना पड़ता है। लेकिन जो सरकार जो जवाब दे रही है वो कहीं ना कहीं एक भ्रम की स्थिति जैसा पैदा करने जैसा है, क्योंकि सरकार से जब जवाब मांगते हैं कि 2022 में आपने भर्ती करवाई है, एग्जाम प्रक्रिया को लेकर आपका क्या विचार है, तो सरकार 2019-20 का जवाब दे देती है।
तो ये कहीं ना कहीं ये एक जरूर चिंता का विषय है। लेकिन अब बात करते हैं आपकी, मार्च महीने में एग्जाम कंडक्ट नहीं हुआ तो युवा अप्रैल के ऊपर कैसे यकीन कर ले। साथियों, पूरे देश में युवाओं के बीच एक नई खबर है वो आ रही है। सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि देश में सेना रैली भर्ती परीक्षा की अब तिथि नजदीक आ गई है। अप्रैल माह में सेना रैली भर्ती एग्जाम होने का और इसको लेकर सेना मुख्यालय ARO से इसके लिए रिपोर्ट मांग रहा है। साथियों देखिए, मैं आपको बता दूं, संसद में ये जानकारी भी रक्षा मंत्रालय ने साझा कर दी है और हमने RTI के माध्यम से भी ये जानकारी प्राप्त की थी। देश के रक्षा मंत्री जी ने कहा था, रक्षा मंत्रालय ने, सेना मुख्यालय ने कहा है कि कोविड के चलते सभी ARO बंद किए गए हैं, सभी आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस है वो वर्तमान समय में बंद है। तो ये जो खबर सामने आ रही है कि अभी एग्जाम को लेकर ARO ने रिपोर्ट मांगी है, इसके ऊपर कोई नई ताज़ा अपडेट नहीं है और ना ही इस तरह की अभी कोई रिपोर्ट मांगी गई है। एक महीने पहले इसकी सुगबुगाहट चली थी, तब कई ARO से इसके लिए रिपोर्ट मांगी थी और आपको पता है ये रिपोर्ट ऑलरेडी वहां प्रेषित हो चुकी है। इस तरीके की रिपोर्ट्स कई बार सेना मुख्यालय ARO से मांगता है, लेकिन ऑलरेडी ये रिपोर्ट सेना मुख्यालय को प्रेषित हो चुकी है। हाँ, इसको लेके कई सेंटर से जानकारी मांगी जा रही है, ये खबरें सामने आ रही है। कई यूनिक हेडक्वार्टर कोटे की जो सेंटर्स है वहां इसके बारे में रिपोर्ट मांगी जा रही है, क्योंकि देश में पिछले 2 साल में रिलेशन की भर्तियां ARO के बाबत ज्यादा है वो कंडक्ट की गई है, ज्यादा आयोजित की गई है, क्योंकि हमेशा रेशियो 25-75 का रहता है, 25-75 का रहता है सेंटर भर्ती और ARO की भर्ती है उनका। लेकिन इस बार ये है वो उल्टा देखने को मिला, रिलेशन की भर्तियां ज़्यादा कंडक्ट हुई है ARO भर्तियों के तुलना में। तो कहीं ना कहीं ये खबरें आ रही है और ये खबरें सच भी है, लेकिन ARO अभी भी बंद है, आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस अभी भी बंद है और 31 मार्च के बाद इसके खुलने के आसार है, क्योंकि इसके बाद DM act की प्रक्रिया खत्म हो जाएगी और इसके चलते देश में आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस है पूरे भारत के वो बंद हो जाएंगे। और दावे के साथ कह रहा हूं, 31 मार्च 2022 में आपको ये खबर कभी भी देखने को नहीं मिलेगी कि आपका एग्जाम कोविड-19 के चलते पोस्टपोन कर दिया गया है। ये बात नोट कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और अगर ऐसा हो तो आप मुझे बोल देना कि सर आपने ये कहा था। मैंने एग्जाम 27 मार्च को भी कहा था और उसको लेकर प्रक्रिया भी सामने आई थी, आप भी इससे अच्छे से तरह से जानते हैं। लेकिन उससे पहले क्या DM act 22 फरवरी को खत्म करने की बातें चल रही थी, लेकिन 22 फरवरी को DM act खत्म नहीं होके ये अब 31 मार्च को होने वाला है। तो कहीं ना कहीं आने वाले अप्रैल माह में आपके एग्जाम होने के ज़्यादा आसार हैं। अब कई साथी बोलेंगे हमें तो पिछले 2 साल में कई सारी डेट दी गई है, हम कैसे यकीन कर लें कि मार्च माह में आपका एग्जाम कंडक्ट, अप्रैल माह में एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। आप खुद अपने से पूछिए, पिछले 2 महीने की जो हलचलें हैं, 2 महीने में कोविड की कंडीशंस है, 2 महीने में सरकार का रुख है, क्या ऐसा रुख, ऐसी कंडीशंस आपने पिछले 2 साल में देखी है? तो आसार इसलिए ज़्यादा तेज हो जाते हैं कि सरकार आपके एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए लगातार विचार कर रही है और इससे रिलेटिव किसी भी प्रकार की अगर आपको शंका है तो अब इसको आप दूर कीजिए, क्योंकि अप्रैल या मई माह में सेना मुख्यालय आपके एग्जाम को कंडक्ट करने के ऊपर विचार कर रहा है और इसको लेकर तमाम तरह की जो जानकारियां हैं वो संबंधित यूनिक हेडक्वार्टर कोटा से प्रेषित और मांगी जा रही है। साथ ही इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार के सुझाव हो कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम हैंडल या मेल के माध्यम से जरूर अवगत करें, क्योंकि आपके जितने भी क्वेश्चंस रहते हैं उनको हमेशा डिफेंस एक्सपर्ट्स के साथ हमारा साझा करने का प्रयास रहता है और सेना रैली भर्ती से जुड़ी हुई ताज़ा व सटीक सही जानकारी आप तक पहुंचाने का निरंतर हमारा प्रयास रहता है। आप देख रहे थे ADArmyPoint, अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाजत। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। मिलेंगे एक और ताज़ा सटीक और विश्लेषण भरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।